Hello my dear students, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आपके class 9th के चैप्टर 2 यानी कि the sound of music के आपके NCERT solutions. Students, NCERT के क्वेश्चंस को करना बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है क्योंकि वो एग्ज़ाम में भी पूछे जाते हैं। चलिए तो चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन पे। सो, जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो एवलिन से है, ठीक है, जो आपने एवलिन ग्लेनी की स्टोरी मैंने आपको पढ़ाई थी समरी में, उससे है। How old was Evelyn when she went to the Royal Academy of Music? जो एवलिन है वो कितने साल की थी जब वो रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूज़िक गई? So Evelyn was 16 years old. जो एवलिन थी वह 16 साल की थी। When, when का मतलब क्या होता है? जब। जब she went to the, जब वो गई रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूज़िक में। When was her deafness first noticed? पहली बार उसका जो बहरापन है, डेफनेस का मतलब क्या होता है? बहरापन। तो पहली बार एवलिन ग्लेनी का जो बहरापन है वो कब नोटिस किया गया? And when was it confirm? और कब वो बिल्कुल ही पक्का हो गया कि भाई ये तो डेफ है। So her deafness was first noticed when she was just 8 years old. जब वह केवल 8 साल की थी तब पहली बार उसकी जो डेफनेस है वो नोटिस में आई और वो कंफर्म हो गई by the time she was 11। जब तक वो कितने साल की हुई? 11 साल की हुई, तब जाके जो उसका बहरापन है, डेफनेस है, वो कंफर्म हो गया। So these are the two questions. अब चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। So who helped her to continue with music? अब आपको पता है कि जो एवलिन है वो बहरी हो गई थी, तो किसने उसकी मदद की म्यूज़िक को कंटिन्यू करने में और उसने क्या किया? स्टूडेंट, स्टोरी के अंदर हमने पढ़ा था कि जो एवलिन है उसको म्यूज़िक में से बहुत ज़्यादा लगाव था, वो म्यूजिशियन बनना चाहती थी। सो, यहाँ पर एक परक्यूशनिस्ट थे रॉन फॉब्स। परक्यूशनिस्ट का जो मतलब है वो मैंने आपको समरी वाली वीडियो में बहुत ही डिटेल में बताया था। सो परक्यूशनिस्ट जो रॉन फॉब्स थे उन्होंने स्पॉट किया उसका टैलेंट एंड पोटेंशियल। उन्होंने देखा कि जो एवलिन है उसके अंदर तो बहुत ज़्यादा टैलेंट है। He guided Evelyn to feel music some other way. उन्होंने एवलिन को गाइड किया कि वो म्यूज़िक को फील करे किसी और तरह से, रेदर देन हियरिंग it. सुनने के बजाय वो क्या करे, म्यूज़िक को फील करे। He got two large drums and tuned them to different notes. वो दो बड़े बड़े ड्रम्स लेकर आए और उनमें अलग अलग नोट्स उन्होंने बजाए।
So Evelyn को रियलाइज़ हुआ कि जो हायर नोट्स हैं वो उसको उसकी बॉडी के अपर पार्ट में फील होते हैं, यानी कि वेस्ट से ऊपर वाले हिस्से में, और जो लोअर नोट्स हैं वो उसको उसके lower part of the body में फील होते हैं, यानी कि वेस्ट से नीचे वाले हिस्से में। वेस्ट कह रही हूँ मैं यहाँ पे W A I S T, waist यानी कि आपकी कमर। क्वेश्चन नंबर फोर में आपसे पूछा गया है कि name the various places and causes for which Evelyn performs. जो एवलिन है वो कहाँ कहाँ पे परफॉर्म करती है। So apart from regular concerts, regular concerts के अलावा she performs in prisons, ठीक है, प्रिजन्स यानी कि जेल में, हॉस्पिटल्स में। She also takes classes for young musicians. जो अभी नए नए म्यूजिशियन बच्चे बनना चाहते हैं उनकी भी वो क्लासेस लेती है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। ये आपका लॉन्ग क्वेश्चन है, ठीक है। How does Evelyn hear music? So Evelyn Glennie was passionate about music, but unfortunately she lost her sense of hearing. जो एवलिन ग्लेनी थी वो पैशनेट थी म्यूज़िक को लेकर, लेकिन दुर्भाग्यवश क्या हुआ, उसने खो दी अपनी सेंस ऑफ हियरिंग, सुनने की जो क्षमता है वो उसने खो दी by the age of eleven. Master percussionist Ron Forbes, यहाँ पे जो रॉन फॉर्ब्स हैं उन्होंने स्पॉट किया एवलिन के अंदर पोटेंशियल कि जो एवलिन है उसके अंदर तो काफ़ी ज़्यादा क्षमता है। Then he guided हर, फिर उन्होंने उसे गाइड किया to feel music some other way than to hear it. उन्होंने क्या कहा कि to feel music in some other way, किसी और तरह से म्यूज़िक को फील करने की कोशिश करो, ना कि उसको सुनने की अपने कानों से। So he trained her by tuning two large drums to different notes. उन्होंने उसको ट्रेनिंग दी, दो बड़े बड़े ड्रम्स बजाए, अलग अलग नोट्स उसमें बजाए। तब एवलिन ने क्या रियलाइज़ किया कि वो तो सेंस कर पा रही है अलग अलग साउंड्स और वाइब्रेशंस को through the different parts of her body. जैसे कि जो हायर ड्रम्स हैं वो उन्हें अपने वेस्ट अप यानी कि बॉडी के अपर पार्ट में, और लोअर ड्रम्स को बॉडी के लोअर पार्ट यानी कि वेस्ट डाउन में वो फील कर पा रही है। So she responded to the finer sounds of music too. जो म्यूज़िक की फाइनर साउंड्स होती हैं उन पे भी वो रिस्पॉन्ड करती है। काफ़ी ज़्यादा मैजिकल चीज़ है ये। Evelyn realised that she could sense certain notes in different parts of her body.
बाद में उसे क्या रियलाइज़ हुआ कि वो कुछ ऐसे नोट्स हैं जिन्हें अपनी बॉडी के अलग अलग पार्ट्स में क्या कर सकती है, सेंस कर पा रही है, फील कर पा रही है। When she plays the xylophone, जब वो जाइलोफोन बजाती है, she feels the sound move from sticks into her finger tips. उसको फील होता है कि जो साउंड है वो स्टिक्स में से निकल के उसके फिंगर टिप्स में जा रही है। So when the drums are played she can feel the echo of the drum beats. और जब ड्रम बजता है तो वो ड्रम की जो बीट्स की एको है, गूंज है, वो भी अपनी बॉडी के द्वारा फील कर पाती है। सो स्टूडेंट्स, ये थे आपके एवलिन ग्लेनी के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। अब जो इसका सेकंड पार्ट था बिस्मिल्लाह खान वाला, उसके क्वेश्चंस हम करेंगे। पहले क्वेश्चन में जस्ट आपको राइट आंसर पे टिक करना है। The dash was a needed noise maker. Noise maker क्या था? पुंगी थी, ठीक है। Bismillah Khan a barber Ali Bux transform the pungi into shehnai. So a barber transform the pungi into a shehnai. Bismillah Khan paternal ancestors कौन थे? बार्बर्स थे या प्रोफेशनल म्यूजिशियंस थे? तो राइट आंसर क्या होगा? That they were professional musicians. Bismillah Khan learn to play the shehnai from. Bismillah Khan ने शहनाई बजाना कहाँ से सीखा था? अली बख्श, पैगंबर बख्श या उस्ताद फैज़ खान? स्टूडेंट्स, अगर आपने स्टोरी पढ़ी है तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे बताएंगे और इसके फिफ्थ वाले क्वेश्चन का भी आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, फोर्थ और फिफ्थ का, ठीक है। अब हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। ये जो क्वेश्चंस हैं ये सारे बिस्मिल्लाह खान वाले चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो कि आपके एनसीईआरटी में गिवन है। Why did Aurangzeb ban the playing of the pungi? जो औरंगज़ेब है उसने पुंगी बजाने पे बैन क्यों लगाया था? सो, उसने बैन लगाया था प्लेइंग ऑफ पुंगी पे because it had a shrill and unpleasant sound. क्योंकि जो पुंगी है उसकी जो साउंड थी बहुत ही ज़्यादा अनप्लीजेंट थी, कानों में चुभने वाली थी, ठीक है, अशांति फैलाने वाली थी। How is a shehnai different from a pungi? जो शहनाई है वो पुंगी से कैसे डिफरेंट होती है? So a shehnai is a pipe with a natural hollow that is longer and broader than pungi. जो शहनाई है वो पुंगी से लंबी और चौड़ी होती है। It has seven holes on the body of the pipe. और जो पाइप है उसकी बॉडी पे सात होल्स भी होते हैं।
Where was the shehnai played traditionally? जो शहनाई है वो ट्रेडिशनली कहाँ बजाई जाती है? How did Bismillah Khan change this? और बिस्मिल्लाह खान ने इसे कैसे चेंज किया? So traditionally shehnai was part of the naubat और traditional ensemble of 9 instruments. Summary के अंदर मैंने बताया था कि नौबत क्या होता है, ठीक है, तो यानी कि नौबत होता है ग्रुप ऑफ 9 इंस्ट्रूमेंट्स। तो जो शहनाई है वो 9 इंस्ट्रूमेंट्स का पार्ट होती है। Found at royal courts, it was played in temples and at marriages. इसे टेम्पल्स में और मैरिजेस में बजाया जाता है, पर जो बिस्मिल्लाह खान है वो इसे एक क्लासिकल स्टेज पे लेके गए थे। So students, let's now come to our next question, जिसमें आपसे पूछा है when and how did Bismillah Khan get his big break? Bismillah Khan को उनका बिग ब्रेक कब मिला? बिग ब्रेक का मतलब है एक बड़ी अपॉर्चुनिटी उन्हें कब मिली परफॉर्म करने की। So Bismillah Khan got his big break with the opening of All India Radio in Lucknow in 1938. 1938 Lucknow में जब ऑल इंडिया रेडियो का ओपनिंग हुआ, जब उन्हें उनका पहला बिग ब्रेक मिला, तब जाके वो often heard shehnai player on radio बन गए। Where did Bismillah Khan play the shehnai on 15 August 1947? 15 अगस्त 1947 को बिस्मिल्लाह खान ने शहनाई कहाँ पे बजाई थी? So Bismillah Khan played the shehnai on 15 August at the Red Fort, लाल किले पे। He was the first Indian to greet the nation with this musical instrument. और वो पहले भारतीय हैं जिन्होंने ऐसे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के द्वारा नेशन को ग्रीट किया। This event was historic because we got independence on day, on that day. ये जो इवेंट है ये हमारे लिए ऐतिहासिक है क्योंकि हमें उस दिन क्या मिली थी? आज़ादी मिली थी। छठे क्वेश्चन में आपसे पूछा है why did Bismillah Khan refuse to start a shehnai school in the USA? Bismillah Khan ने यूएसए में शहनाई स्कूल, अ, चलाने से क्यों मना कर दिया, शुरू करने से? So he refuse to start a shehnai school in the USA because he never wanted to leave India. Because वो इंडिया को नहीं छोड़ना चाहते थे, रिवर गंगा से उन्हें बहुत ज़्यादा लगाव था। He loved India so much and he did not want to settle anywhere except India. So India को छोड़कर वो कहीं और भी सेटल नहीं होना चाहते थे।
नाउ आज की वीडियो का last question, find at least two instances in the text which tell you that Bismillah Khan loves India and Banaras. आपको स्टोरी में से कोई दो टेक्स्ट ढूंढने थे और बताना था जिनसे ये प्रूव हो जाता कि जो बिस्मिल्लाह खान है उन्हें भारत और बनारस से बहुत ही प्रेम था। सो, पहला टेक्स्ट है when he says that whenever he is in a foreign country he keeps yearning to see Hindustan. उन्हें हिंदुस्तान को देखने की इच्छा, हिंदुस्तान को देखने के लिए वो परेशान होते रहते हैं जब भी वो किसी फॉरेन कंट्री में होते हैं। He also says that when he is in Mumbai he thinks of only Banaras and the holy Ganga. और जब वो मुंबई में होते हैं तब वो सिर्फ किसके बारे में सोचते हैं? बनारस और गंगा के बारे में। सो स्टूडेंट्स, ये थे सारे के सारे हमारे चैप्टर 2 के question answers. अब हम मिलेंगे अपने अगले वीडियो में जिसमें हम किसी और चैप्टर की समरी और question answers को डिस्कस करेंगे।